यहाँ पर नीरव उसको पहचान चुका था, क्योंकि पिछली बार संत कबीले के अंदर जो झड़प हुई थी ना तो उसके बाद में उसके चेहरे को उसने अपने दिमाग के अंदर बसा लिया था, क्योंकि वास्तव में वो उसको अपना दुश्मन मान रहा था। ये क्या क्या इसने ये सब कुछ किया है? क्या ये एक राक्षस है? या फिर यहाँ पर यही है जो इन सभी करता धरता है? वहाँ पर वो उसी को देखते जा रहा था। उसको ऐसा लगने लगा था कि वही है शायद यहाँ की राक्षस, क्योंकि यहाँ पर उसकी ना तो कोई छवि थी ना कुछ था, क्योंकि यहाँ पर संत कबीला उसके बारे में पता लगाने की बहुत ज्यादा कोशिश कर रहा था, लेकिन किसी को भी आज तक ये नहीं पता चला कि pratyusha कहाँ से आई थी और कहाँ को चली गई थी। लेकिन वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर रामराज कहता है, नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वो अगर यहाँ पर राक्षस होती ना तो उसके साथ में उधर देखो, वो इतनी आसानी से इधर उधर नहीं देख रही होती, क्योंकि वो देखते हैं कि pratyusha कुछ ना कुछ इधर उधर ढूंढ रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे कि उसका कुछ ज्यादा ही खास खो गया हो। वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर नीरव भी कहता है, हाँ वैसे तुमने सही कहा है, क्योंकि अगर यहाँ पर ये सभी राक्षस उसके कोई फ्रेंड या उसके कोई फैमिली मेंबर्स होते तो उसके साथ में उसको पागल हो जाना चाहिए था, लेकिन उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। इसका मतलब ये है कि ये यहाँ पर राक्षस नहीं है। तो उसके साथ में यहाँ पर अब जो pratyusha थी वो उठते हुए वहां पर आती है और कहती है, डिप्टी मास्टर करण और कबीले प्रमुख नीरव और साथ में यहाँ पर जियान, मैं आप सभी को यहाँ पर रामराज, मैं आप सभी को यहाँ पर ग्रीट करती हूँ। क्या आप लोगों ने यहाँ पर vipin को आसपास में कहीं पे देखा है? वो तीनों यहाँ पर इसी तरह टेलीपैथी द्वारा बातें कर ही रहे थे कि pratyusha वहाँ पर आ जाती है और उनको वहीं पर ही रोक देती है। क्या तुम यहाँ पर vipin को ढूंढ रही हो, वो भी अलौकिक राक्षस की इस दुनिया के अंदर? आखिरकार वो यहाँ पर क्या करने वाला है? तो वहीं दूसरी तरफ pratyusha कहती है, हाँ मैं उसको यहीं पर ही ढूंढने आई हूँ। बात कुछ ऐसी थी कि जो शैन कबीले की अंडरग्राउंड गैलरी है ना, उसके अंदर के सभी सभी राक्षसों को मारने के बाद में वह यहाँ पर चले आए हैं और मैं भी उनका पीछा करते करते यहाँ पर आ गई। तो वहीं दूसरी तरफ क्या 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 कह रही हो आप? आप मजाक वजाक कर रही हो क्या? मैंने यहाँ पर सुना था कि जो शैन कबीले के नीचे अंडरग्राउंड गैलरी है उसको यहाँ पर टारगेट बनाया गया था अलग से, उसके अंदर कम से कम दस हजार संत थ्री के ऊपर के राक्षस भरे हुए थे। तो आखिरकार क्या वास्तव में उन्होंने अकेले ही यहाँ पर उन सभी को साफ कर दिया है? हाँ हाँ वास्तव में मैं सच कह रही हूँ, यहाँ पर उन्होंने ऐसा सब कुछ किया है। बात कुछ ऐसी है कि यहाँ पर उन्होंने हमसे कहा था कि वो देखने के लिए एक बार राक्षसों जा रहे हैं, लेकिन उन्होंने उसके साथ में ही सभी राक्षसों को वहाँ पर खत्म कर दिया और उसके बाद में वो सीधे उस सील को सही करते हुए इस तरफ आ गए थे। मैं भी उनका पीछा करते करते यहाँ तक पहुँच गई हूँ। क्या आप लोगों ने उनको कहीं पर देखा है? वहीं दूसरी तरफ pratyusha को उस सवाल को सुनने के और उस बातों को सुनने के बाद में उन तीनों के रोंगटे खड़े हो गए थे।
वास्तव में अभी उनको वहाँ पर डर सा लगने लगा था। आ, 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 आप हमसे मज़ाक वजाक कर रही हैं या केवल आप हमारी टांग खींचने की कोशिश कर रही हैं? आप ऐसा मज़ाक ना करें, हमारी पहले से यहाँ पर हालत खराब हो चुकी है। वास्तव में pratyusha, अगर आपको मज़ाक करना है ना तो ऐसा कर सकते हैं कि हाँ Vipin ने पाँच राक्षसों को मारा था, हम मान लेंगे, लेकिन यहाँ पर एक लाख राक्षस थे, आखिरकार ये कैसे हो सकता है? तो वहीं दूसरी तरफ़ pratyusha कहती है, अरे मैं सच कह रही हूँ, वास्तव में यहाँ पर इन सभी की ऐसी हालत उन्होंने ही की है। क्या आपने यहाँ पर कुछ नोटिस नहीं किया है? अगर आप लोग यहाँ पर आए हुए हैं तो आपने कुछ नोटिस किया होगा कि किसी के सर के ऊपर यहाँ पर गड्ढा है और किसी के सर के सीने के ऊपर यहाँ पर जोरदार गड्ढा बना हुआ है। किसी के सीने को यहाँ पर चीर दिया गया है या किसी की गर्दन यहाँ पर काट दी गई है या किसी के चेहरे के ऊपर जोरदार पंच लगा हुआ है। तो आपको पता नहीं चल रहा है कि यहाँ पर एक तो गोल्डन ओरिजिन खड़ाई है, एक उनका भाला है और इनके साथ में यहाँ पर उनके कुछ अलग अलग हथियार भी हैं। इसके साथ में तो आपको यहाँ पर पता चल जाना चाहिए। तो उसके साथ में यहाँ पर तीनों ने अपना सिर हिलाया और कहा हाँ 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 मैंने देखा है उनके पास में एक गोल्डन ओरिजिन कढ़ाई भी थी, जिसको यहाँ पर उन्होंने पिछले दिन ही यहाँ पर अपग्रेड किया था, लेकिन वो कढ़ाई नहीं लग रही थी, वो तो मेरे को हगी हुई कोई टट्टी वट्टी लग रही थी। ले, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? आखिरकार यहाँ पर मैंने देखा था कि उन राक्षसों की जो संख्या थी ना, वो एक लाख दस हज़ार थी। तो आखिरकार ऐसा कैसे हो सकता है कि यहाँ पर उन्होंने अकेले ही उन सभी को यहाँ पर सफाचट कर दिया हो? वास्तव में अभी तीनों को बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा था कि आखिरकार यहाँ पर चल क्या रहा था, क्योंकि मास्टर शेख भी यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं कर सकते थे। लेकिन यहाँ पर Vipin अभी केवल ग्रेट संत स्टेज वन के ऊपर था और उसने यहाँ पर ऐसा सब कुछ कर दिया था। तो वहीं दूसरी तरफ़ करण अपने झटकों को दबाता है और उसके साथ में कहता है pratyusha, बात कुछ ऐसी कि हमने यहाँ पर Vipin को नहीं देखा है, क्योंकि हम भी आपके आने से कुछ समय पहले ही यहाँ पर आए हैं। जहाँ पर वो इसी तरह से बात कर ही रहे थे कि अचानक से गड़गड़ जोरदार आवाज़ सुनाई देने लगती है और अचानक अगले ही पल यहाँ पर जो लाल आसमान था वो काले बादलों के साथ में घिरने लगता है। ये ये क्या हो रहा है? ये ये, ये यहाँ पर कैसे आ सकता है? यहाँ पर उन सभी के रोंगटे खड़े हो जाते हैं क्योंकि वो समझ गए थे कि वो यहाँ पर ब्लैक फ्लेम की एक और परीक्षा आ चुकी थी। अचानक से आसपास का जो तापमान था वो गिरने लगता है, लेकिन अचानक से उनको एक आकृति दिखना शुरू हो जाती है जो बादलों के बीच के अंदर खड़ी हुई थी। ये ये क्या है? ये ये क्या Vipin है? यहाँ पर करण ने कहा, क्योंकि अचानक से वह पहचान चुका था कि अभी कौन वहाँ पर खड़ा हुआ था। तो वहीं दूसरी तरफ़, अरे आप लोग यहाँ पर आ गए हैं। यहाँ पर Vipin उनकी तरफ़ देखता है और उनसे कहता है, चलिए ठीक है, आप लोग थोड़ा बहुत यहाँ पर आराम से आराम कीजिए, मैं थोड़ा बहुत इन सभी बादलों से निपट कर आता हूँ, उसके साथ में हम लोग बैठकर चाय वाय पियेंगे। उसके साथ में जो Vipin था सीधा चला जाता है उन बादलों के अंदर और अंदर जाकर फिर से अपना तहलका मचाना शुरू कर देता है।
ये ये क्या है? अरे इन्होंने यहाँ पर अभी तक तो केवल कल ही तो अपनी साधना लेवल अप किया था, कल ही तो यहाँ पर वो ग्रेट संत स्टेज वन के ऊपर पहुँचे थे, तो अचानक से यहाँ पर ग्रेट संत स्टेज टू की लेवल को अप कर लेना ये ये कैसे हो सकता है? करण पूरी तरह से सदमे के अंदर जा चुका था। आखिरकार इनके पास में इतना टाइम कहाँ से आ गया? पहले तो इन्होंने यहाँ पर एक लाख दस हजार राक्षसों को हराया और उसके बाद में भी यहाँ पर इनके पास में इतना टाइम आ गया कि ये सफलता हासिल करने के लिए यहाँ पर आ गए। हे भगवान, यहाँ पर ये है कौन? अब तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इनकी कंप्लेंट कर कर रखनी होगी। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि यही असली राक्षस हैं। तो वहीं दूसरी तरफ नीरव कहता है ये ये क्या है? आखिरकार यहाँ पे ब्लैक फ्लेम बादल क्या कर रहे हैं? ये तो स्वर्ग की एक परीक्षा है ना, इसको यहाँ पर अभी कैसा होना चाहिए? वहां पर वह उससे पूछता है क्या वहां पर Vipin अभी भी उसके अंदर जाकर ही उनके साथ में लड़ने वाला है? आखिरकार पिछली बार तो मैंने जान लिया था कि वो बिजली के बादलों का वहां पर सामना कर सकते हैं, लेकिन अभी इस समय यहाँ पर वह बादल आग के थे और अगर आग ने उनको पकड़ लिया ना तो उसके साथ में तो वो वहीं पर ही भुन जाएंगे। तो वहीं दूसरी तरफ ओ अच्छा ये, अरे अरे आपको चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है। बात कुछ ऐसी कि यहाँ पर पिछले दिन ही है ना उन्होंने एम्पायर अलायंस के अंदर इस परीक्षा को दे लिया है और स्वर्ग की अग्नि के साथ में वो निपट कर आ गए हैं। वो भी सेम इसी लेवल की अग्नि थी और उसको आराम से इन्होंने पास कर लिया था। क्या पिछले दिन भी? ले, लेकिन अगर आप ये कह रहे हैं कि इन्होंने पिछले दिन यहाँ पर लेवल अप कर लिया था तो अब ये यहाँ पर क्या कर रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर जो ये आग वाली परीक्षा है ना वो पूरे ग्रेड संत के अंदर एक ही बार आती है और अगर ये पहले यहाँ पर ग्रेड संत स्टेज वन के ऊपर इस परीक्षा को दे चुके हैं तो आखिरकार दोबारा ये यहाँ पर क्या लेने आ गई? क्या यहाँ पर ये कोई खिचड़ी थी जिसको कभी भी यहाँ पर पानी डालकर बना लिया गया है? वास्तव में यह पागल वागल हो गए हैं क्या? मुझे लगता है कि ये Vipin का संगत का असर है। वास्तव में इन सभी बादलों का पूरी तरह दिमाग सरक गया है जब से Vipin की परीक्षा लेने लगे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर जो अब रामराज था वह कहता है क्या उन्होंने कल भी किया था, आज भी किया है? अरे आपको पता है कि वो जियान कबीले के अंदर आए थे ना, तो उस जगह पे भी यहाँ पर उन्होंने इन सभी ब्लैक फ्लेम का सामना किया था। वहां पर उन्होंने कहा आ, क्या कह रहे हो तुम? क्या एक और बार यहाँ पर उन्होंने ऐसा किया था? यहाँ पर वो सभी पूरी तरह से हिल चुके थे। आखिरकार यहाँ पर ये कैसे हो सकता है? यहाँ पर एक एक की जगह यहाँ पर तीन तीन बार ब्लैक फ्लेम का सामना करना, ऐसा लगता है कि यहाँ पर ब्लैक फ्लेम को Vipin से बहुत ही ज्यादा लगाव हो चुका है। लेकिन यहाँ पर ये कोई खेल है या कोई खिलौना है, आखिरकार मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है कि जब मुंडा उठाए ये आ जाती ब्लैक फ्लेम यहाँ पर परीक्षा लेने के लिए। भगवान मैं नहीं हूँ, मैं तो यहाँ पर दूर रहने वाला हूँ। मैं यहाँ पर ग्रेट संत स्टेज वन के ऊपर पहुंचू ना तो एक बार केवल सबसे ज्यादा लो टीयर वाली परीक्षा मेरे पास भेज देना। यहाँ पर करण और वह इस तरह से वहाँ पर बातें करने लगते हैं। वास्तव में उनकी हालत उस चीज को देखने के बाद में पूरी तरह से खराब हो चुकी थी। ऐसा हो गया था जैसे कि यहाँ पर अब तो वह पूरी तरह से डगमगाने लगे थे और यहीं पर ये EPISODE खत्म हो गया था। चलिए गाइस जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट EPISODE के अंदर। जब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा। और थोड़ी बहुत तबीयत यार ऊपर नीचे चल रही है तो इसी वजह से है ना EPISODE थोड़े आगे पीछे हो सकते हैं, ठीक है।
कल भी मैंने तबीयत खराब थी लेकिन वो एपिसोड डाल दिया था और अभी भी थोड़ी बहुत चल रही है, लेकिन एपिसोड आपके अपलोड कर रहा हूँ। और गाइस कल मंडे है ना, तो मंडे को भी एपिसोड आएंगे, ठीक है। जो लाइव स्ट्रीम है वो मंडे को नहीं होगी, वो थर्सडे को होगी, क्योंकि मंडे को अभी यार थोड़े बहुत बिजी चल रहे हैं, तो इसी वजह से ठीक है। लाइव स्ट्रीम जब होगी ना तब हम आपको बता देंगे और उस दिन मैं छुट्टी ले लूंगा। मंडे को नहीं लेते छुट्टी, कल कल आप लोगों के लिए एपिसोड में ला ले आऊंगा।